हेलो दोस्तों, this is Raj Yadav and welcome to Chalak study YouTube channel. तो आज आप सभी के लिए ये एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ है, ठीक है। एक बहुत ही बड़ी अपडेट आई है एकलव्य मॉडल रेसिडेंस स्कूल की जो वेबसाइट है, यानी कि जो NTA की वेबसाइट है यहाँ पर, ठीक है, जो EMRS का जो एग्ज़ाम लेने वाला है उसकी वेबसाइट से एक बहुत ही इम्पोर्टेंट नोटिस आई है आप लोग के लिए, जो कि आप लोग के लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। तो क्या कुछ है ये इम्पोर्टेंट नोटिस जो है, आप लोग थंबनेल देख करके समझ ही गए होंगे कि कुछ इसी तरह का नोटिस आने की पहले से संभावना बनी हुई थी और फाइनली ये जो नोटिस है वो आ चुकी है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको वो नोटिस दिखा देता हूँ, ठीक है, उसके बाद आगे की बात शुरू करते हैं। बिल्कुल यहाँ पर आप एक नोटिस देख सकते हैं और क्या कुछ लिखा हुआ है इसमें मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। यहाँ दिया हुआ है कि the exam schedule of ETSSE 2021, यानी कि जो EMRS का आपका जो एग्ज़ाम होने वाला था, as mentioned in the information bulletin is deferred till further notice in view of the unavoidable situation arising from COVID-19, ठीक है। तो यहाँ यही चीज़ दिया हुआ है कि जो कोविड-19 है उसके वजह से चूँकि इससे निपटने में अभी दिक्कत जा रही है, है ना, कोई भी स्थिति अभी जो है सामान्य होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है, इस वजह से इस एग्ज़ाम को भी फ़िलहाल टालने का निर्णय लिया गया है। जो भी डेट पहले आपको बताया गया था, पहले जिस डेट से आप परिचित थे उस डेट पर जो है एग्ज़ाम लिया जाना असंभव है, ठीक है। तो इसके जो एग्ज़ाम डेट के बारे में अभी हम लोग आगे बात करेंगे, ठीक है। उससे पहले आप लोग एक चीज़ देख लीजिए कि पहले के नोटिस में क्या चीज़ें थी और क्या चीज़ें दिखाई गई थी। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, ठीक है। जो EMRS का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया हुआ था वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। यहाँ पर एग्ज़ाम डेट के बारे में क्या दिया हुआ है आप देख सकते हैं। यहाँ दिया हुआ है डेट ऑफ एग्ज़ाम, जो डेट ऑफ एग्ज़ाम दिया गया था यानी कि लास्ट वीक ऑफ मई 2021 या फिर फर्स्ट वीक ऑफ जून 2021, ठीक है। तो यानी कि लास्ट मई के लास्ट वीक में या फिर जून के फर्स्ट वीक में इसका एग्ज़ाम लेना जो है तय किया गया था। लेकिन अब जो ऑफिशियल नोटिस जो आई है उसके ज़रिए ये कहा गया है कि जो ये वाली डेट जो पहले दी गई थी उस डेट पर तो लेना असंभव है, ठीक है, उस डेट पर लेना असंभव है। और फाइनली अब जा कर के ये नोटिस आ चुकी है कि इस डेट पर जो है एग्ज़ाम आपकी नहीं होगी। लेकिन इसमें मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, जैसे कि पहले जो है फैसिलिटी आपको दी गई थी फॉर्म करेक्शन की जो डेट दी गई थी, ठीक है। इसके अलावा फॉर्म करेक्शन के अलावा आपकी जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट में भी आप नीचे देख सकते हैं, इसकी नोटिस में फॉर्म भरने का जो लास्ट डेट था उसमें भी बदलाव किया जा चुका है।
पहले जो फॉर्म भरने का डेट 30 अप्रैल लास्ट डेट दिया हुआ था, उसको अब जा कर के 31 मई कर दिया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर 31 मई कर दिया गया है, ठीक है। यानी कि फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो तो बता दी गई है, लेकिन अगर वो चाहते, अगर उनको थोड़ा आगे बढ़ाना होता, ठीक है, फॉर्म भरने की डेट चूँकि एक महीने आगे बढ़ाई गई है, तो उसी तरह से अगर एग्ज़ाम की डेट भी अगर उनको एक महीने आगे बढ़ाना होता तो वो क्या करते कि साफ साफ लिख देते कि एग्ज़ाम की डेट जो है फिर से मई के लास्ट में या फिर जून के फर्स्ट में होगी, या फिर जून के लास्ट में जुलाई के फर्स्ट में होगी, इस तरह से। लेकिन चूँकि इस तरह प्रेडिक्ट कर पाना, प्रेडिक्शन कर पाना बहुत ही असंभव है अभी के समय को देखते हुए, इस वजह से उन्होंने इस बारे में कुछ नहीं कहा है। उन्होंने बस यही कहा है कि जो अगले आदेश तक है तब तक इस स्थगित किया जाता है, ठीक है। यानी कि जो एग्ज़ाम की डेट है, एग्ज़ाम को जो है स्थगित किया जाता है इस तारीख तक, और जब तक अगली नोटिस नहीं आएगी तब तक आप इस एग्ज़ाम को फ़िलहाल जो है स्थगित समझिए, एग्ज़ाम को फ़िलहाल रोक दिया गया है। तो जब तक नोटिस नहीं आ जाती तब तक आप अपनी तैयारियों को जारी रख सकते हैं। आप तैयारियां करना बंद मत कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि आपकी तैयारी नहीं करने से फ़र्क यही पड़ेगा कि जो लोग तैयारी करना बंद नहीं करेंगे वो लोग बाजी मार जाएंगे। तो ठीक है दोस्तों, यही एक इम्पोर्टेंट जो नोटिस आपको दिखानी थी, ठीक है, इम्पोर्टेंट जो ये बात है वो आपको बतानी थी। I hope आप इस नोटिस का जो है पर्पस समझ चुके होंगे। और फ़िलहाल जो एग्ज़ाम कब तक होगी इसके बारे में कोई प्रेडिक्ट कर पाना अभी बहुत मुश्किल है। अभी चूँकि हर एक एग्ज़ाम अभी जो है रद्द हो जा रही है, हर एग्ज़ाम स्थगित कर दी जा रही है। यहाँ तक कि आपको पता होगा कि CBSE के जो 10th 12th के जो एग्ज़ाम थे, जब वो स्थगित हो सकते हैं, रद्द हो सकते हैं, तो ये तो कंपटीशन एग्ज़ाम है, इसको तो कभी भी लिया जा सकता है डेट को खिसका करके। लेकिन ये जो CBSE school board की जो एग्ज़ाम्स होती हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो जब वो एग्ज़ाम्स रद्द हो सकते हैं, स्थगित हो सकते हैं, ठीक है, तो ये इस एग्ज़ाम को रद्द करना कोई बड़ी बात नहीं थी, ठीक है। तो इस वजह से इस एग्ज़ाम को फ़िलहाल स्थगित कर दिया गया है और आप अपनी तैयारियां चालू रखिए। जब भी अगला नोटिफिकेशन आएगा, जब भी अगला इन्फॉर्मेशन आएगा, आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचा दिया जाएगा, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही है। वीडियो अगर पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।